Welcome to Zero Loss Option Trade Android app and speedearning.com. दोस्तों, एक अच्छे ट्रेडर को, सक्सेसफुल ट्रेडर को क्या चीज बनाती है एक कामयाब ट्रेडर? क्या उसको यह पता होता है कि कल क्या होगा, कल निफ्टी ऊपर जाएगी या नीचे ही जाएगी, सेंसेक्स ऊपर ही चढ़ेगा या नीचे ही चढ़ेगा, यही सेक्टर चलेगा, ये वाला सेक्टर नहीं चलेगा? देखिए, आपको लगता होगा कि चीजें ऐसी है, लेकिन ऐसी बिल्कुल भी नहीं है। सक्सेसफुल ट्रेडर वो ट्रेडर बनता है जिसको भविष्य के बारे में कुछ भी ना पता हो, भविष्य के बारे में वो कोई धारणा लेके नहीं बैठा हो। एक टेक्निकल एनालिस्ट अगर किसी को ये लगता हो कि ये अंदाजा लगाता है कि बाजार ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, दोस्तों वो अंदाजा नहीं लगाता। ये बहुत बारीक सा फर्क है, वो अंदाजा नहीं लगाता। वो देखता है कि अगर कोई रेजिस्टेंस टूटे उसके बाद जल्दी से एंट्री, जल्दी से बाइंग करना, या कोई सपोर्ट टूटे तो जल्दी से शॉर्ट सेलिंग करना, मतलब घटना होने के बाद जल्दी से निर्णय लेके अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करने वाला व्यक्ति असल में एनालिसिस जानता है। भविष्यवाणी करने वाला या भविष्यवाणी सुनने वाला अच्छा ट्रेडर नहीं बन सकता। तो दोस्तों, इसीलिए हम आज बात करेंगे हेजिंग के बारे में। तो बैंक निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन में, निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन में आप काम करने वाले हैं या किसी स्टॉक के फ्यूचर एंड ऑप्शन में आप काम करने वाले हैं, तो आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है हेजिंग। हेजिंग मतलब आपकी धारणा अगर तेजी की है फिर भी मंदी का कुछ इंतजाम करके रखना, ये कहलाएगा हेजिंग। जैसे हमारा अपना खेत हो, हमारा अपना घर हो, तो हम उसके आसपास बाड़े लगाएंगे, हम फेंसिंग के तार लगाने वाले हैं, उसी का हेज, उसी का शब्द है। शाब्दिक अर्थ क्या होता है हेजिंग? मतलब अपने मूलधन की सुरक्षा करना। और सुरक्षा कैसे होती है? तो हेजिंग ऐसे होती है कि कॉल की पुट के साथ कॉल बाय किया तो पुट बाय किया, तो कॉल तेजी के लिए खरीदा, तेजी की धारणा हमारी बड़ी स्ट्रांग है तो हमने दो सौ रुपये प्रीमियम दे के बैंक निफ्टी का कॉल खरीदा है। लेकिन उसके साथ ही हम, अगर हमारी मंदी की धारणा बड़ी वीक है तो हम बीस रुपए का पुट खरीदे चलेगा। मतलब ये डिपेंड करेगा आपकी तेजी मंदी की धारणा कितनी क्लियर है या कितनी धूमिल है। पर तेजी की धारणा अगर आपकी है और आपका मन कर रहा था मैं तो कॉल ही लूंगा, पुट तो मैं सोच ही नहीं रहा, पुट के बारे में तो मुझे लगता ही नहीं कि ऐसा होने वाला है, तो 200 का कॉल लिया, 20 का पुट ले लो, चलेगा। लेकिन कॉल के साथ पुट लेने की आदत डाल दीजिए, क्योंकि आपको रोकने वाली और कोई चीज नहीं है आपके ईगो के अलावा। और जिसका ईगो जीतता है वो बाजार में हारता है, उसको प्रॉफिट नहीं मिलता। मैं बोलता हूं कई बार कि ईगो को ताक पे रख दोगे तो प्रॉफिट जेब में लेके जाओगे, और ईगो जेब में रख लिया तो प्रॉफिट को ताक पे रख के जाना पड़ेगा।
तो दोस्तों, हम यहाँ पे बहस में जीतने या अपना जलवा दिखाने के लिए बाद में आए हैं। पहला प्राइमरी पर्पज ये है कि हम मैक्सिमम रिटर्न हासिल करना चाहते हैं, वो भी 100% safety के साथ। तो इसका पहला रूल ये है, हेजिंग की आदत डाल लीजिए कि कॉल अगर आपने खरीदा है तो साथ में आप पुट खरीदेंगे। अगर आपकी तेजी की धारणा ज्यादा अच्छी है तो आप कॉल बहुत बड़ा खरीदें, पुट बहुत छोटा खरीदें तो भी चलेगा। अगर आपकी मंदी की धारणा ज्यादा है, आपको लगता मंदी होने वाली है, तो आप पुट बड़ा खरीदेंगे, कॉल बहुत छोटा खरीदें तो भी चलेगा, लेकिन बहस नहीं करना। अगर आप ठीक ठाक हेजिंग करना चाहते हैं तो मैं कहूंगा चलो दो सौ रुपए का पुट लेके जाओ, और उतनी ज्यादा धारणी नहीं, धारणा क्लियर नहीं है मंदी की, तो 150 का कॉल या 100 का कॉल ले लीजिए। नहीं तो अगर आपको ऐसा लगता नहीं भाई मंदी ही होगी, मैं तो लिख के दे सकता हूं, तो 200 का पुट लेंगे प्रीमियम में बैंक निफ्टी का, तो बीस रुपए का कॉल लेंगे। अब वो बीस रुपए का कॉल वैसे तो गलना ही है, लेकिन अचानक कोई हादसा हो जाए तब ये बचा लेगा, तब ये आपको बचा लेता है दोस्तों। क्योंकि अभी-अभी आपने ये चीज देखी है कि तेजी के दिनों में मार्केट में पूरी तेजी चल रही है, फुल स्विंग बुलिश मार्केट चल रहा है, निफ्टी भाग रही, बैंक निफ्टी भाग रही है, लेकिन बीच-बीच में गड्ढे आ जाते हैं। अभी गड्ढे आया था फ्राइडे को, फ्राइडे को आपने देखा बैंक निफ्टी हजार पॉइंट नीचे चली गई और वहां से फिर फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट ऊपर भी आके खड़ी हो गई है। ऐसे में घबराहट नहीं हुई होगी क्या व्यक्ति को? तो उसने कॉल छोड़ दिया होगा और नीचे कहीं पुट में पोजीशन बना ली होगी, या फिर कॉल नहीं छोड़ा होगा तो नीचे जाके पुट खरीद लिया होगा और समझ में आया कि कॉल के रेट आए तब तक पुट बर्बाद हो जाएगा। तो ये बात अगर शुरू से होती तो आप एकदम परेशान हो जाते, पूरी कैपिटल खो देते, ये तो नहीं पॉसिबल था। अगर दो सौ रुपए का कॉल में लेके गया, बहुत बड़ी मंदी आ गई। अब आप सोचेंगे सर बीस रुपए के पुट से क्या होने वाला है, देख लेना हिस्टोरिकल प्राइस में जाके आप दो सौ रुपए का कॉल जब दोस्तों पचास रुपए का हो गया था, तब बीस रुपए का पुट आपका कम से कम एक सौ बीस रुपए के आसपास खड़ा था। तो आपको जो नुकसान हो रहा था उस नुकसान का सिक्सटी परसेंट भी कवर हो सकता है, यही तो खासियत है। तो कॉल को खरीदा, पुट को खरीदा, ये भी हेजिंग का तरीका है। हेजिंग के कई तरीके हैं। एक कॉल खरीदा और बाद वाला कॉल शॉर्ट सेल किया, राइट किया, ये भी हेजिंग का तरीका है। इसको स्प्रेड कहा जाता है। एक कॉल खरीद के बाद वाले कॉल को राइट किया, मतलब एक कॉल खरीदना तेजी है, बाद वाले कॉल को राइट करना मंदी है, और दोनों का कॉम्बिनेशन बनाया गया। आप बैंक निफ्टी का फ्यूचर खरीद रहे हैं तो इसकी हेजिंग कैसे कर रहे हैं? फ्यूचर खरीदने के साथ आपने पुट खरीद लिया, तो बैंक निफ्टी का फ्यूचर खरीदा ये तेजी है और पुट खरीद लिया ये मंदी के लिए है। मतलब जो आपकी धारणा है उसके विपरीत का इंतजाम आपने करके रखा है। क्यों? क्योंकि दुनिया भर में कब कौन सी घटना हो जाएगा इसका कुछ तो आता पता नहीं। आप देशों के जो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री हैं, बड़े-बड़े पॉलिटिशियन, उनकी जिंदगी का जिम्मा तो आप नहीं ले सकते।
Twenty six eleven, nine eleven जैसी घटनाएँ कोई टेररिस्ट संगठन कर देता, उसकी ज़िम्मेदारी आप ले सकते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ ईमानदारी से, क्या आपने ये अंदाज़ा लगाया था कि बाजार में जब आप बाहर निकलेंगे तो इतने सारे लोग यहाँ मास्क पहन के घूमते हुए दिखेंगे? सैनिटाइजर, एक अनपढ़ आदमी भी इस वर्ड को समझ लेगा, कोविड और सारे जो नए नए वर्ड्स हमने सीखे हैं, क्वारंटाइन जैसे वर्ड्स, वो सब हमारी ज़िंदगी में थे ही नहीं, लेकिन अब वो हमारी ज़िंदगी का ऐसा हिस्सा बन चुके हैं जो दूर हटने को, जाने को तैयार नहीं है। तो भविष्य का क्या पता था हमको। देखिए अब इसमें जो कॉम्प्लेक्स माइंडेड पर्सन होता है वो पचास तरह की बहस करेगा, लेकिन कॉमन सेंस से इतनी सी बात नहीं समझेगा कि दो सौ रुपये के कॉल के साथ बीस रुपये का पुट दस परसेंट एक्स्ट्रा देके अगर मैं चैन की नींद सो सकता हूं, और अगर मैं छह महीने तक ये काम कर रहा हूं, पांच महीने मेरे बीस बीस रुपए का प्रीमियम बर्बाद हो जाए, लेकिन छठे महीने में भी अगर वो काम कर गया तो जो सौ पॉइंट मैंने बर्बाद किए उसके बदले मुझे चार सौ पॉइंट मिल जाने वाले हैं। और दोस्तों हेजिंग होने की वजह से एक और क्या तसल्ली मिलती है, जब आप प्रॉपर हेजिंग करके रखते हैं ना तो आप बहुत देर तक रुक पाते हैं, आपको डर नहीं लगता, आपको ऐसा नहीं लगता कि यार अकेला कॉल लेके बैठा हूं, अब पता नहीं कहाँ से पलट जाएगा, तो एक काम करते निकल जाते हैं। तो कॉल आपका चला नहीं चला, 200 पॉइंट पे ले रखा था, 250 हुआ, आपको लगा बेचूं क्या, फिर आपको 280 पे लगा प्रॉफिट बुक करूँगा, 290 पे तो बुक कर ही लिया, शाम तक वो 550 पे जाके खड़ा हो गया। अब क्यों नहीं रुक पाए? क्योंकि हेजिंग नहीं थी। हेजिंग होती तो आपको इस बात का डर नहीं लगता कि अभी यहाँ से एकदम लुढ़क के नीचे चला जाए तो कोई बात नहीं, कॉल में पैसा जाएगा तो पुट में तो बढ़ेगा। कुल मिला के मेरे कॉम्बिनेशन में एक उम्मीद बनती है मुझे सुरक्षित रखने की। तो दोस्तों अगर आप फ्यूचर को बाय करेंगे तो पुट को खरीद के भी हेजिंग होती है, कॉल को शॉर्ट करके, कॉल को राइट करके भी हेजिंग होती है। आपने फ्यूचर ने बैंक निफ्टी का फ्यूचर बाय किया और नियरेस्ट आउट ऑफ मनी या उससे बाद वाला आउट ऑफ मनी कॉल आपने शॉर्ट कर दिया। ऐसा भी हो सकता है कि बैंक निफ्टी का फ्यूचर आपने खरीदा, साथ में आपने एक पुट खरीदा और एक कॉल को राइट भी कर दिया, इसको कॉलर पोजीशन कहा जाता है, C O double L A R. Collar position में क्या हो रहा है, एक फ्यूचर को हम एक पुट खरीद के और एक कॉल राइट करके ऐसे दो दो ऑप्शन से हेज कर रहे हैं ताकि हमारी सुरक्षा बहुत अच्छी हो जाए। और क्या चीजें हो जाती है, हम अगर पुट को राइट कर रहे हैं तो कॉल को भी राइट कर रहे हैं, ये भी एक तरह की हेजिंग है। कॉल को राइट कर रहे हैं, पुट को राइट कर रहे हैं, तो ये हो गया आपका शॉर्ट स्ट्रेंगल। अगर आउट ऑफ मनी को आप राइट कर रहे हैं तो शॉर्ट स्ट्रेंगल कहलाएगा, और यही चीज एट द मनी के साथ करेंगे तो ये शॉर्ट स्ट्रेडल कहलाएगा, S T R A double D L E. ये सब टर्म्स होती है, लेकिन मैं इसमें ज़्यादा आपको उलझाना नहीं चाहता, क्योंकि जब आप कॉल पुट को प्रैक्टिकली डाटा के साथ ऑब्जर्व करते हैं ना, तब जाके वो कॉमन सेंस आपको बार-बार आने लगता है कि ऑप्शन का प्राइस कैलकुलेटर भी काम का नहीं है। जैसी बाजार की धारणा, रुझान होगा, जैसे सेंटीमेंट होंगे, उस हिसाब से थ्योरेटिकल ऑप्शन की प्राइस से प्रैक्टिकल जो मार्केट प्राइस है वो बिल्कुल अलग हो सकती है। तो मैं आपसे कहूँगा option observation project Pankaj Jain video करके सर्च करेंगे तो आपको दो तीन ऐसे ऑब्जर्वेशन प्रोजेक्ट मिल जाएंगे जिसमें हम हिस्टोरिकल प्राइस से देख रहे हैं कि nearest out of money call put, वो उनकी बैंक निफ्टी यहाँ खुला, कॉल का ओपन ये है, पुट का ओपन ये है, फिर बैंक निफ्टी यहाँ बंद हुआ तो बैंक निफ्टी का क्लोज ये है, तो पुट का क्लोज ये है, कॉल का क्लोज ये है। ये आउट ऑफ मनी का भी देखा, इन द मनी का भी देखा और साथ में एट द मनी को भी देखा। तो इससे क्या होगा, पूरे स्पैन में हम देख रहे हैं कि कौन-कौन से स्ट्राइक प्राइस कैसे कैसे बिहेव कर रही है। और ये आंकड़े देखेंगे तो ये आंकड़े दो दिन देखने से आपको समझ में आ गया ये मत समझिएगा, क्योंकि आपको ये बात समझनी है कि वीकली एक्सपायरी में शुरुआत के दो दिन जैसा बिहेवियर है, आखिरी के दो दिन वैसा बिहेवियर नहीं है, तो आप धोखा खा जाएंगे दोस्तों। क्योंकि ऑप्शन ग्रीक्स आपने सुना होगा, ऑप्शन ग्रीक्स में डेल्टा, थीटा, गामा ये सब कुछ होता है। डेल्टा खासतौर पर इंपॉर्टेंट है। डेल्टा मतलब बैंक निफ्टी में कितनी चाल आएगी तो कॉल कितना बढ़ेगा, बैंक निफ्टी कितना गिरेगा कितने पॉइंट तो पुट कितना बढ़ेगा। लेकिन ये समय के साथ बदलता जाएगा क्योंकि जैसे जैसे एक्सपायरी आती जाएगी टाइम डिके होता जाएगा। इसलिए दोस्तों कई बार लोगों को होश ही नहीं रहता है कि उन्होंने फ्राइडे को कोई पोजीशन बनाई और मंडे तक प्रॉफिट बुक किया और एक आध दिन रुक के वेडनेसडे को उन्होंने फिर से पोजीशन बना ली, वो भूल गए कि कल तो एक्सपायरी है। और प्रॉफिट का हैंगओवर होता है दोस्तों, इसलिए लोगों से गलतियां हो जाया करती हैं। इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि बैंक निफ्टी में अगर काम करना है तो आपको सिस्टमेटिक ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। बैंक निफ्टी के हमारा जो टेन स्ट्रेटेजी के कोर्स में हम क्या-क्या बताते हैं कि उसके हिस्टोरिकल प्राइस की स्टडी कैसे करनी है, उनके बाइंग का कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा, लॉन्ग स्ट्रेंगल या लॉन्ग स्ट्रेडल, शॉर्ट स्ट्रेंगल कैसे बनेगा, स्प्रेड कैसे होगा, बटरफ्लाई कैसे होगा, फ्यूचर को हेज कैसे करेंगे, अगर कोई ऑप्शन खराब हो गया, कॉल या पुट खरीदा और प्रीमियम बर्बाद होने को आ गई तो उस ट्रेड को रिपेयर कैसे करेंगे, और कहीं ऐसा तो नहीं घबराहट में हम उल्टे सीधे कदम उठा के अपनी कैपिटल खत्म कर लेंगे। और अगर कैपिटल इतनी ज़्यादा बड़ी ख-, खत्म ना हो और हम कॉल पुट को एवरेज ना करते चले जाएं तो हम बर्बाद नहीं हो सकते, क्योंकि कॉल पुट या ऑप्शन ट्रेडिंग किस लिए आई थी, लिमिटेड लॉस का फीचर लेके आई थी। लेकिन अगर माचिस के तीली के बारूद को इकट्ठा कर करके आप बम बना लो तो फिर क्या किया जा सकता है। उसी बम बनाने से बचना है दोस्तों, इसीलिए आपको एजुकेशन जरूरी है। आपको अगले तीन दिन एक खास अपॉर्चुनिटी मिल रही है, वो अपॉर्चुनिटी क्या है, बैंक निफ्टी के कोर्स के साथ में वन प्लस वन ऑफर में हम रियल एस्टेट का पूरा ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट का कोर्स दे रहे हैं, जिसमें आप प्लॉट, फ्लैट, मकान, उसकी खरीदी बिक्री, ब्रोकिंग करना हो, उसकी स्टडी करना हो, सभी को जिंदगी में काम पड़ेगा। आपको तो पता है कि हर एक की वाइफ या माँ पीछे पड़ी है कि चलो हमारा सपनों का घर लेना है, सपनों की ज़मीन पे घर तैयार करना है। तो ज़िंदगी में एक बार भी ट्रेड करेंगे तो वो जो नॉलेज अगर आपको मिल गया तो उस नॉलेज की वजह से आपका या तो पाँच लाख रुपया बचेगा या पचास लाख रुपया बचेगा। आपको पाँच लाख एक्स्ट्रा मिलेगा या पचास लाख एक्स्ट्रा मिलेगा। दोस्तों, पहली पचास बुकिंग्स पे हमने रखा था ऑफर कि हम बैंक निफ्टी की जो न्यू स्ट्रेटेजी है वो साथ में देने वाले थे। अभी उसमें से 80 परसेंट लोगों को तो वो दिया जा चुका है, ऑफर अब ख़त्म होने को है। अगर आप सचमुच बैंक निफ्टी में पैसा बनाना चाहते हैं तो सीखने से परहेज मत कीजिएगा। Zero loss option trade Android app download कीजिए और वहाँ यह ऑफर आप वहाँ से डायरेक्टली ले सकते हैं, या फिर बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर eight three eight one zero two one three four six seven zero double six zero four five double eight zero पे गूगल पे फ़ोन पे कीजिए, व्हाट्सएप पे अपना पेमेंट कंफर्मेशन भेजिए। दो घंटे के अंदर आपको कोर्स मिल जाएगा और चौबीस घंटे के अंदर आप एक्सपर्ट होने लग जाएंगे बैंक निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग में। यकीन नहीं होता, करके देखिए। Thank you very much.